हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच आज खेला जाएगा जबलपुर टी ट्वेंटी प्रीमियर लीग का S D F versus R S C के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरे इन्फॉर्मेशन आज शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए नजर आएंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि जितने भी इन्फॉर्मेशन आपको सही तरीके से मिल पाए। और दोस्तों मोटिवेशन के लिए, हमें सपोर्ट के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक से ज़रूर स्टार्ट करना। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। दोस्तों इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, दोस्तों इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। देखो इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो, इसलिए एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक मैंने आपको क्लिक कर यहाँ पे पिक कर दिया। दोस्तों आप जैसे क्लिक करोगे ना तो ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना। तो चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ते हैं। ये जो मैच है दोस्तों सुबह आपको नौ तीस में ये मुकाबला आपको देखने को मिलेगा। रानीतल स्टेडियम जबलपुर में ये मुकाबला होगा और यहाँ का जो पिच है बॉलिंग फ्रेंडली पिच आप कह सकते हैं दोस्तों। एक सौ चालीस, एक सौ पचास के अराउंड आपको लगभग स्कोर इस ग्राउंड पे देखने को आपको मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले एसडीएफ की टीम के बारे में बात करते हैं। तो एसडीएफ की जो टीम है दोस्तों अभी तक चार मैचेस खेला है, जिसमें से तीन मैचेस जीता है और एक मैच जो है लॉस करते हुए आ रहे हैं। वहीं अगर आप आरएससी का रिकॉर्ड देखेंगे तो आरएससी की टीम ने अभी तक चार मैचेस खेला है, जिसमें से दोस्तों एक मैचेस विन करा है और तीन मैच लॉस करते हुए आए हैं। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर की ओर आगे बढ़ेंगे। मैं आपको बता दूं ये जो मुकाबला है एसडीएफ की टीम काफ़ी मजबूत रहेंगे दोस्तों और ये फेवरेट रहने वाले हमारे यहाँ पे दोस्तों, इनके जीतने के चांसेस भी इस मैच के अंदर ज़्यादा है, तो आप मैक्सिमम प्लेयर्स को भी अपने टीम के अंदर आप ले सकते हैं। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर की ओर आगे बढ़ते हैं। तो आदर्श दुबे आपको दोस्तों ओपन करते हुए खिलाड़ी दिखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये कैप्टन है एसडीएफ की टीम की तरफ से। पहले मैच के अंदर बयालीस रन स्कोर करा है, फिर आठ रन, फिर सत्रह रन, फिर यहाँ पे अठहत्तर रन स्कोर करा है, कोई विकेट नहीं मिला। चार मैच के अंदर टोटल अगर आप देखेंगे तो एक सौ पैंतीस रन ने स्कोर करा है। बाकी आयन सिराज का रिकॉर्ड देखेंगे तो ओपन करते हुए पहले मैच के अंदर पांच रन, फिर उनतीस रन स्कोर करा है। ये दोस्तों दोनों के दोनों प्लेयर यहाँ पे दोस्तों टीम के टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, लेकिन आयन सिराज जो है दो ही मैचेस खेला, ये चीज ध्यान रखना, ये चार के चारों मैचेस खेलते हुए दिखा है।
बाकी यहाँ पे अथर्व का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों तो पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए तेईस रन स्कोर करा है, फिर पचासी रन स्कोर करा है, फिर यहाँ पे चौदह रन, फिर एक सौ पाँच रन प्लस एक विकेट। टोटल चार मैच के अंदर देखेंगे तो दोस्तों पच्चीस रन बना के एक विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। दोस्तों बढ़िया प्लेयर है, आप इनको कैप्टनसी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि लास्ट मैच के अंदर उन्होंने सेंचुरी भी लगाया है। बाकी आर्यन देशमुख का रिकॉर्ड देखते हैं तो पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर यहाँ पे चार रन स्कोर करा था, कोई विकेट नहीं मिला, फिर बाईस रन प्लस एक विकेट, फिर तीन रन प्लस तीन विकेट। टोटल चार मैच के अंदर फोर्टी नाइन रन बना के दोस्तों छह विकेट निकाल चुके हैं। चिरांग का रिकॉर्ड देखते हैं तो पहले मैच के अंदर तेईस रन, फिर चौबीस रन, फिर जीरो, तीन मैच के अंदर टोटल फोर्टी सेवन रन स्कोर करा है। बाकी शशवांत का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों, अभी तक पहले मैच के अंदर ओपन करा था, एक रन बनाया है, फिर यहाँ पे पांच नंबर पे खेलने के लिए आए थे, जीरो रन स्कोर करा है। आप इनको ड्रॉप करेंगे। निखिल राजपूत पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर चौदह रन को विकेट नहीं मिला, फिर फ्लॉप रहा है। बाकी आयुष मनकर का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर सात रन प्लस तीन विकेट, फिर दो रन प्लस दो विकेट, फिर एक रन, कोई विकेट नहीं मिला है। चार मैच के अंदर टोटल दस रन बना के दोस्तों छह विकेट निकाल चुके हैं। बाकी अनुराग का रिकॉर्ड दोस्तों पहले मैच के अंदर एक विकेट निकाला, दो विकेट निकाला, फिर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था और लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहे थे। चार मैच के अंदर टोटल इन्होंने तीन विकेट निकाल चुका है। बाकी वालिया जो कि एक ही मैचेस खेला, आप इनको ड्रॉप करना है इस मैच के अंदर। बाकी दोस्तों यहाँ पे गिल का रिकॉर्ड देखते हैं तो पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट और लास्ट मैच के अंदर भी एक विकेट, टोटल चार मैच के अंदर पांच विकेट निकाल चुका है। बाकी सागर यादव को ड्रॉप करेंगे। देवांश का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर आठ रन, फिर ग्यारह रन को विकेट नहीं मिला है। बाकी हर्षित ये दोस्तों आठ रन, ये आठ मैच आठ नंबर पे खेलने के लिए आए थे सॉरी, और जीरो रन पे आउट रहा था, लेकिन दो ओवर का बॉलिंग कर रहा था और एक विकेट निकाला। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे तो यहाँ पे अनुराग और यहाँ पे दोस्तों पुलकित गर्ल, ये दो प्लेयर्स आपको दोस्तों स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। बाकी डेथ ओवर में देखोगे आदर्श दुबे और यहाँ पे दोस्तों अथर्व, ये दो गेंदबाज आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखने वाले हैं। बाकी देखो बेंचेस में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे चिरं चिरंजीव वालिया, यहाँ पे आर्यन, सागर यादव और यहाँ पे दोस्तों दुर्गेश और यहाँ पे हर्षित, ये चार पांच प्लेयर्स है जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे एसडीएफ के टीम की तरफ से। बाकी एसडीएफ के आपको लगभग सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिल जाएगा। लेकिन आरएससी का अगर आप बैटिंग ऑर्डर देखते हैं तो यहाँ पे शुभम यादव दोस्तों आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। तीन मैच के अंदर ओपन करते हुए थर्टी टू रन स्कोर कराया, पहले मैच के अंदर अट्ठारह, फिर एक, फिर तेरह रन बनाते हुए आ रहे हैं। गौरव पटेल पहले मैच के अंदर दोस्तों दस रन, फिर एक रन, फिर ग्यारह रन स्कोर कराया। तीन मैच के अंदर टोटल बाईस रन स्कोर कराए, दोनों के दोनों ओपनर बैट्समैन है। बाकी राहुल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए चौदह रन स्कोर करा है, फिर दूसरे मैच के अंदर भी चौदह रन बनाते हुए आ रहे हैं। प्रवीण पहले मैच के अंदर दो रन बनाए थे, दो नंबर पे खेलने के लिए आए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर सेकंड राउंड पे खेलने के लिए आए थे, चौबीस रन स्कोर करा, फिर यहाँ पे एक रन। तीन मैच के अंदर टोटल सत्ताईस रन स्कोर कर चुका है।
बाकी राहुल शर्मा तीन मैच के अंदर 28 रन बना के दोस्तों पांच विकेट निकाल चुका है। ये दो से तीन नंबर को बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे, लेकिन इनका दो से तीन ओवर तक बॉलिंग भी फिक्स रहता है और अभी तक बढ़िया विकेट्स भी निकाले हैं दोस्तों, इनको ट्राई कर सकते हैं आप। बाकी अभिषेक का रिकॉर्ड दोस्तों पहले मैच के अंदर चार रन प्लस एक विकेट, फिर दस रन प्लस तीन विकेट निकालते हुए आ रहे हैं। दो मैच के अंदर टोटल चौदह रन बना के चार विकेट निकाला है। आकाश प्रेशार का रिकॉर्ड दोस्तों पहले मैच के अंदर दस रन स्कोर करा, फिर एक रन, फिर छह रन। तीन मैच के अंदर टोटल सत्रह रन स्कोर कर चुका है। मैं फिलहाल इनको ड्रॉप करूंगा क्योंकि इनके बैटिंग ऑर्डर पे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट अभी तक देखने को मिला है। फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो अंसारी का रिकॉर्ड, यहाँ पे शहबाज अंसारी का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर पाँच नंबर पे खेलने के लिए आए थे, सात रन बना के दो विकेट निकाला, फिर सोलह रन को विकेट नहीं मिला। दो मैच के अंदर टोटल तेईस रन बना के दो विकेट निकाल चुके हैं। बाकी आकाश का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर सात रन प्लस एक विकेट, फिर यहाँ पे सैंतीस रन स्कोर कराया, कोई विकेट नहीं मिला। तीन मैच के अंदर टोटल चवालीस रन बना के दो विकेट निकाल चुका है। बाकी आशीष यादव पहले मैच के अंदर दो विकेट, फिर बारह रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर एक विकेट। तीन मैच के अंदर टोटल बारह रन बना के तीन विकेट निकाल चुका है। बाकी दीपक को ड्रॉप करेंगे। अनिल पासवान पहले मैच के अंदर फ्लॉप, फिर तेईस रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर चार रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिला। तीन मैच के अंदर टोटल सत्ताईस रन स्कोर कर चुका है। सचिन शिंदे का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर एक रन, फिर एक रन, फिर एक रन, देख सकते हैं, इनको ड्रॉप करेंगे, इनका रिकॉर्ड इतना बेहतर रहा नहीं है। बाकी प्रतीक पहले मैच के अंदर पाँच रन प्लस एक विकेट निकाला, फिर एक विकेट, फिर बारह रन प्लस दो विकेट, टोटल तीन मैच के अंदर सत्रह रन बना के दोस्तों चार विकेट निकाल चुके हैं। अमित यादव को ड्रॉप करेंगे, हालांकि ये लास्ट मैच के अंदर फर्स्ट राउंड पे खेलने के लिए आए थे, तीस रन स्कोर कराए। आयुष पहले मैच के अंदर एक विकेट, फिर फ्लॉप रहा था और लास्ट मैच के अंदर भी कोई विकेट इनको नहीं मिला है। अब देखो स्टार्टिंग ओवर पे देखोगे अनिल पासवान और यहाँ पे आकाश, ये दो गेंदबाज दोस्तों आपको स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। डेथ ओवर पे देखोगे दोस्तों यहाँ पे अभिषेक और यहाँ पे आकाश बर्दे, ये दो प्लेयर जो कि आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। देखो ये दो प्लेयर अगर आप देखेंगे तो ये कॉमन रहा है। मैं आपको बता दूं कि ये स्टार्टिंग के दो ओवर बॉलिंग करते हैं और डेथ ओवर पे भी दो ओवर बॉलिंग करते हैं आपको दिख जाएंगे। बाकी बेंच बेंचेस में देखोगे दोस्तों प्रवीण, शुभम यादव, शबेज अंसारी, राहुल दिनेश और यहाँ पे राहुल शर्मा, ये कुछ प्लेयर्स हैं जो कि आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे आरएससी के टीम की तरफ से। बाकी दोस्तों जो आप देख रहे हैं लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिल जाएगा, जिसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है अकॉर्डिंग टू प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर फॉर्म को देखते हुए प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप ले सकते हो और यहाँ पे आसानी से टीम आप बना सकते हैं। दोस्तों मैंने आपके लिए एक डेमो टीम अभी तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। देखो यहाँ पे मैं चिराग तक को ट्राई करूंगा जो टीम के दो से तीन नंबर को बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे। तीन मैच के अंदर टोटल इन्होंने दोस्तों 47 रन स्कोर कर चुका है। ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको कहा भी था दोस्तों कि इनको अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना है दोस्तों, बढ़िया प्लेयर है। बाकी देखो गौरव पटेल का भी रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे तो बेहतर है। पहले मैच के अंदर ओपन करा था, दस रन बनाए थे, फिर एक रन, फिर ग्यारह रन स्कोर करा है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आए थे। तो अगर आप चाहें तो ईजी आप दो विकेट कीपर के साथ भी जा सकते हैं। मैं ये चीज़ आपको बता रहा हूँ, दो विकेट कीपर के साथ भी इस मैच के अंदर आप टीम बना सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं फिलहाल यहाँ पे एक ही विकेट कीपर को ट्राई करता हूँ।
बैटिंग में तीन बैट्समैन को लिया हुआ है। ए दुबे को मैं ट्राई करूंगा दोस्तों, आपको पता है बढ़िया प्लेयर है। बाकी इनका तो बैटिंग बैटिंग आपको पता है दोस्तों, लास्ट मैच के अंदर सेंचुरी लगाया हुआ है। बाकी यहाँ पे दोस्तों मैं आरएससी की टीम की तरफ से एक और प्लेयर को ले रहा हूँ। तो टोटल तीन बैट्समैन को मैं अपनी टीम टीम के अंदर इस मैच के अंदर ले रहा हूँ दोस्तों। लेकिन ऑलराउंडर में देखेंगे तो तीन ऑलराउंडर को मैंने लिया हुआ है। यहाँ पे एसडीएफ के टीम की तरफ से दोनों, यहाँ पे तीनों तीनों ऑलराउंडर प्लेयर को मैंने लिया हुआ है, जो बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी से भी अभी तक पॉइंट्स दिया हुआ है और तीनों का रिकॉर्ड बेहतर है, इस वजह से मैं इन तीनों को ट्राई कर रहा हूँ दोस्तों। मैंने रिकॉर्ड्स में आपको बताया ही है। बाकी बॉलिंग में चार बॉलर को ले रहा हूँ, आर शर्मा, ए बर्दे और यहाँ पे ए यादव, और एक और प्लेयर है दोस्तों यहाँ पे पी गर्ल को मैं ट्राई कर रहा हूँ। यहाँ पे टोटल चार बॉलर्स को मैं अपने टीम के अंदर ले रहा हूँ, जो अपने स्पेल के चार चार ओवर बॉलिंग कंप्लीट करते हुए दिखेंगे। बाकी टीम प्रीव्यू आप मेरा देख सकते हैं। कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे मैं ए दुबे को ट्राई कर रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी के लिए ए देशमुख। लेकिन याद रखना ये अगर लाइनअप में इस मैच के अंदर रहते हैं तो कैप्टनसी के लिए डायरेक्ट इनको स्विच करेंगे। और बहुत बढ़िया प्लेयर है, सेंचुरी लगा रहा है, अच्छे फॉर्म में है। तो लाइनअप का वेट करेंगे हम लोग। और दोस्तों आफ्टर टॉस अगर एक दो प्लेयर चेंज भी होता है तो मैं फाइनल टीम आपको अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से आपको जुड़े रहना है। इस वीडियो के नीचे आपको मैंने लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पर लिंक मैंने आपको क्लिक कर दिया है दोस्तों, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द और भी इसी प्रकार इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक बने रहे दोस्तों, वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट जरूर करना। शुक्रिया।